Delhi के अंदर आम आदमी पार्टी की बात करें तो आम आदमी पार्टी कह रही है सात साल बेमिसाल। हमारे बीच में मनोज कुमार जी हैं जो कि दावेदारी कर रहे हैं अशोकनगर वार्ड से, और इनसे बात कर लेते हैं। नगर निगम चुनाव है, घर घर जा रहे हैं। मनोज जी क्या कहेंगे सात साल बेमिसाल के बारे में?
सात साल बे बेमिसाल Delhi सरकार के अंडर में देखिए जो स्कूल आते हैं उनकी काफ़ी हालत सुधरी है। प्राइवेट स्कूलों से भी अच्छी उनकी कंडीशन बन गई है, पढ़ाई अच्छी हो रही है उनके अंदर और Delhi के लोगों को काफ़ी फ़ायदा हो रहा है।
जी।
सिविल डिफेंस की नौकरियाँ निकाली हैं Delhi सरकार ने, मोहल्ला क्लिनिक बन, बनाए हैं। लोगों को पहले इलाज के लिए अस्पतालों में धक्के खाने पड़ते थे, लंबी लंबी लाइनों में लगना पड़ता था। अब तो डिस्पेंसरी में जाओ, तुरंत अपनी दवाई लेके आ जाओ। काफ़ी अच्छा है।
कहेंगे कि वास्तव में काम करा है सात साल में,
वास्तव में काम किया बिल्कुल और आ, आगे भी अच्छा काम करते रहेंगे।
जो काम भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस नहीं कर पाई वो आम आदमी पार्टी ने कर दिखाया।
बिल्कुल कर दिखाया, बिल्कुल Delhi की ज, ज, जनता बहुत खुश है खुश है।
खुश है, बदलाव होगा निगम में।
बदलाव होगा निगम के अंदर, एमसीडी के अंडर में जो स्कूल आते हैं उनकी भी काफ़ी हालत सुधरेगी। जैसे Delhi सरकार के अंडर में जो स्कूल है हाईटेक बना दिए गए हैं, ऐसी एमसीडी के स्कूल बनाएंगे हम।
श्रवण जी क्या कहेंगे सात साल बेमिसाल को लेकर?
राहुल जी देखो, मैं तो कह ही रहा हूँ भाई सात साल बेमिसाल, और ये मैं ही नहीं कह रहा, आप क्षेत्र में यदि घूमोगे तो जनता, हम जिस भी घर पे जा रहे हैं सभी लोग कह रहे हैं कि भाई वाकई में सात साल बेमिसाल, और वो ये कह रहे हैं आगे के सत्तर साल और हम बेमिसाल बना के रहेंगे।
जी। जी। पंजाब तो आ ही रहा है लगभग।
पंजाब तो एक तरफा है सर।
जी।
जी जी। और उत्तराखंड के अंदर भी आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा तादाद में हमारी यानी सीट्स आ रही है।
बदलाव की क्रांति होनी है नगर निगम में।
सर अब पब्लिक समझ चुकी है, एमसीडी का पिछले पंद्रह सालों से वो हाल देख रहे हैं, यहाँ का क्या हाल है। एमसीडी के जो कार्य है, सड़क, सफाई और प्राइमरी स्कूल्स के अंदर शिक्षा, वो तीनों स्तर यानी कि बिल्कुल ख़त्म हो चुके हैं।
जी। श्रवण जी घर घर जा रहे हैं, लोगों का रुझान क्या?
सर घर घर मैं आपको बताना चाहता हूँ, यदि आप ये मानोगे मैं अपने मुंह से बढ़ाई कर रहा हूँ, हम जिस भी घर में जा रहे हैं तो वहाँ से हमें बिल्कुल आम आदमी पार्टी, आम आदमी पार्टी नज़र आ रही है।
जी। मोदी लहर नहीं चलेगी, मो, मोदी का चेहरा नहीं चलेगा।
सर सर ये Delhi की जनता है, यहाँ पे यानी कि कोई जातिवाद के आधार पे या कोई रूमर के आधार पे काम नहीं करती, ये जनता है, सब जानती है।
जी। जी।
क्योंकि जनता को पता कि ये लोग जब चुनाव का दौर आता है, जब HinduMuslims कर देते हैं, जातिगत समीकरण बैठा देते हैं, तो जनता बहुत समझदार है, फिर वो पाँच साल पछताती है कि यार हमने गलती कर दी।
जी। जी।
तो अब जनता इस मूड में नहीं है, जनता को सब पता कि पिछले पंद्रह साल से बहका रहे हैं हमें।
अशोकनगर वार्ड का इतिहास श्रवण जी आप बहुत अच्छी तरीके से जानते हैं, लगभग अभी तक भारतीय जनता पार्टी का कब्जा रहा है, क्या हम हिला पा रहे हैं?
देखिए राहुल जी, जो आप कहना चाहते हैं ये तो आप ठीक कह रहे हैं भाई, भारतीय जनता पार्टी का कब्जा रहा है।
जी।
क्यों रहा? क्योंकि जनता जब इलेक्शन का दौर आता है तो भारतीय जनता पार्टी कोई ऐसे मुद्दे पैदा कर देती है, HinduMuslims का लड़ाई झगड़ा और एक हिंसावादी यानी कि वो नीति अपनाती है, सभी के दिलों में एक हिंसा वाली बातें रखती है।
जी। जी। जी।
जी कल को आप हमें नहीं लेके आए तो आपकी बहन बेटियों के साथ क्या होगा, अपना भविष्य देख के चलिए।
जी।
मैं उन लोगों से जानना चाहता हूँ, क्या एमसीडी चुनाव का और हिंदुत्व का क्या मेल है?
जी, बिल्कुल।
एमसीडी चुनाव का मतलब होता है एक प्रधानी का चुनाव। हम अपने घर का एक संरक्षक के रूप में किसी को चुनते हैं ताकि हमारी कोई समस्या हो, हम उसके साथ दिन में रात में कभी भी किसी भी टाइम जाके बेखौफ होकर उसके सामने जा सकें।
सर, जनता की अगर हम बात करें, वो कह रहे हैं कि Delhi के अंदर अगर डबल इंजन की सरकार बनेगी तो ज़्यादा काम हो पाएगा।
सर ये तो सब कहने की बातें हैं, लेकिन जो मेरा मानना है, जैसे कि अभी हमारी Delhi सरकार चल रही है, अभी डबल की आप देखो एमसीडी क्या कर रही है।
जी। जी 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 जी।
मैं यही जानना चाहता हूँ, जैसे Delhi सरकार के अंदर
नहीं, मैं मेरा सवाल यही था कि अगर डबल इंजन मतलब नगर निगम में भी आम आदमी और Delhi सरकार में भी आम आदमी, तो जी।
सर वो तो है। अभी क्या है, जो हमारे ये जो Delhi सरकार है वो एमसीडी में ही आती है, तो जैसे Delhi सरकार डेवलप कर रही है उनके क्राइटेरिया जो जो डिपार्टमेंट आते हैं, तो ऐसे एमसीडी में भी वही काम होंगे जो एमसीडी के अंडर में जो काम आते हैं।
जी।
जैसे बेसिक शिक्षा हो गया अपना, बेसिक स्वास्थ्य की सेवाएं जो कि एमसीडी में, और साफ सफाई सड़कें, एमसीडी का कोई इतना बड़ा काम तो है नहीं।
जी जी जी। मेन तो काम लेंटर का है।
सर देखो, लेंटर का आप पब्लिक से पूछिए, कोई भी यदि मकान बनाने जाता है तो उसे मकान बनाने से पहले ना लाख दो लाख रुपए एडवांस जोड़ने पड़ते हैं कि भाई पहले उनका इंतजाम करो, उसके बाद मकान बनाने की कोशिश करो।
जी। बिल्कुल ठीक बात है। क्या कहेंगे, बदलाव होके रहेगा?
बिल्कुल होके रहेगा जी, बदलाव क्यों नहीं होगा।
चेहरे की बात करें, मनोज जी कैसा चेहरा है?
बहुत अच्छे लोग हैं, अपना काम करने वाले जुड़े हुए लोग हैं और अपने आप आदमी आप आदमी पार्टी के साथ से शुरू से ही अपने अपने अच्छे अच्छे कार्यकर्ता हैं।
जी। काम कर रहे हैं।